चलो नेक्स्क्षेशन करते हैं, रीड कर लो, तो चार्ज़स 40 मैक्रोकॉलम और वाइनस 20 मैक्रोकॉलम और प्लेश अधर तर्फ इस अपर्ट, देखो दो चार्ज़स हैं ठीक है, शुरू में रखे गये थे, ये प्लस 40 मैक्रोकॉलम, माइनस 20 मैक्रोकॉलम, दोनों की बीच की जो डिस्टेंस है, वो आर है, चीक है, दोनों की बीच में जो फोर्स लग रहे थे, वो मैं ऐसे यहां लिख दे रहा हूँ, के क्यूएं, आर फोर्ती इन्टोटें लुपाव मैनस 6 एंटव मैनस 20 इन्टोटेंट लुपाव मैनस 6 जिवेदेटर वा डिस्टेंस ज़्क्रइंस का स्क्वाईर, अब जब दोनों को टैच करा प्रेच कर आया गया, टैश कर आईगा और टैच करा कि फिर से दोबारा उक plus 10 micro coulomb अब निया फोर्स कितना हो जाएगा के 10 x 10 to the power minus 6 into 10 into 10 power minus 6 divided by distance by square the final upon initial the final upon initial is equal to k or 100 into 10 to the power minus 12 divided by r square divided by यह किता होगा के इन्टू 4080 माइनस माइनस आपको माइनस 800 into 10 to the power minus 12 by r square r square से आर कटा के से के कटा यह माइनस रहे गा यहां पर 200 into 10 to the power minus 12 upon 800 minus में 10 to the power minus 12 to the card here is 001 by 8 minus में f final upon f initial to the ratio की बात करें तो f final upon f initial की value आईगी 1 by 8 ठीक है 1 by 8 को अप्शन ये वाला final initial to final करें नहीं इनिशल to final करा तो ये वाल ओप्शन होगा final to initial कहता है तो 1 by 8 था लेकिन initial to final करा तो 8 by 1 ये ओप्शन जादा अप्रोप्रियेट है चलों नेक्स कोशन करते हैं कोशन रीड करों